हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपना और अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं angelic guidance. देखने वाले हैं कि एंजल आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। और जो भी टैरो की रीडिंग्स होती हैं गाइस, वो आप कभी भी देख सकती हैं। मैं आपके साथ में जो है एक एक्सपीरियंस अपना शेयर करना चाहती हूँ कि चार पाँच दिन पहले मैं बैठे बैठे ऐसे ही वीडियो देख रही थी किसी और चैनल की, और जो एनर्जी उस दिन में देखी थी ना, वो एनर्जी आज मुझे जो है रेजोनेट कर रही है। तो आप ऐसा ना सोचिए कि जो आज हम वीडियो देख रहे हैं उसके बाद में वो रेजोनेट नहीं हुई तो वो कभी होगी ही नहीं, ऐसा नहीं है। पिछली वीडियोस को भी आप जरूर चेक करें, वो आपसे जरूर रेजोनेट होंगी, गाइडेंस मिलेगी उनसे आपको। और जो भी मैसेज मैं देखती हूँ वो आपके लिए, ये जरूरी नहीं कि ये आज के लिए ही मैसेज हो, कभी भी आपसे रेजोनेट कर सकता है, ठीक है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमारी जो ये जनरल रीडिंग्स होती हैं तो दो चार दिन पहले का पिक हो जाता है या दो चार दिन बाद का पिक हो जाता है, क्योंकि जनरल रीडिंग्स होती हैं तो दो चार दिन बाद का भी पिक हो सकता है, यानी कि फ्यूचर में आपके साथ क्या होगा वो भी पिक हो सकता है, ठीक है। अगर आप पर्सनल रीडिंग लेते हैं तो वो एक्यूरेट निकलती है बिल्कुल, वो आपसे बिल्कुल उसी टाइम जो है रेजोनेट होगी, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि अभी जो है स्पिरिट गाइड्स आपको बहुत ज़्यादा मदद कर रहे हैं, और यहाँ पर ये भी कहा जा रहा है कि जो भी गिफ्ट आपको स्पिरिट गाइड्स ने दिया है, यानी कि मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपकी इंट्यूशन काफी स्ट्रांग है और इसी वजह से जो है जो आपको बताया जाता है वो आप समझ भी जाते हैं। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि ये कहा जा रहा है कि आपको जो है आप यूनिवर्स के साथ में कदम ताल मिलाकर चलनी चाहिए। जैसा यूनिवर्स चाहता है, जैसा आपके डिवाइंस यानी कि स्पिरिट गाइड्स जो चाहते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप चलने की कोशिश कीजिए, आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पास कुछ ऐसा है जो आप लोगों को शेयर करना चाहते हैं, यानी कि हो सकता है कि आप कोई टीचर प्रोफेसर हो सकते हैं, या कोई रेकी हीलर, या कोई हीलर हो सकते हैं, मास्टर हो सकते हैं, किसी भी टाइप से आपके पास में इतनी गाइडेंस है कि आप लोगों को देना चाहते हैं। तो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि अपनी इनर कॉल को आप पहचानिए और उसको फॉलो करिए कि आपकी इनर कॉल आपको क्या कह रही है, और आपको आगे बढ़ना है, कोई भी आपको रोके नहीं। इस तरह से आपको आगे बढ़ते जाना है और वो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों से शेयर करना चाहते हैं उसको करिए। Downloads and understanding, very nice. सच्चाई आपके सामने आ जाएगी। एस्ट्रल रेलम से और हेवन से आपके लिए कोई मैसेज आ रहा है। Deep insight are coming from heaven and the astral realm, यानी कि आपको कोई ना कोई मैसेज मिलने वाला है। और गाइस मैं बता देना चाहती हूँ कि अभी अभी मुझे इलेवन इलेवन पर एक मैसेज मिला था कि ट्विन फ्लेम जर्नी में एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है, यानी कि ट्विन फ्लेम्स जो हैं वो बहुत बड़े ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरने वाले हैं।
और शायद उनको उनका अनकॉन्शियस माइंड जो बताता भी होगा कि आपको क्या करना चाहिए अपने फ्यूचर में, आपको अपने फ्यूचर के लिए क्या स्टेप लेना है, आपकी सोल जर्नी क्या है, आपका सोल का पर्पस क्या है, शायद आपको पहले भी पता होगा। और वो आज आपकी जो है जर्नी को आगे ले जाने के लिए जो मुझे मैसेज मिला है, फाल्कन पक्षी मुझे अचानक से मेरे सामने से आकर के बैठा मेरे सामने, और अचानक से वो आया फर्श से इलेवन इलेवन के टाइम पर सुबह मॉर्निंग में ही, तो मुझे उससे मैसेज मिला। तो मैंने सोचा कि वो मैसेज आप तक पहुंचाया जाए कि जो भी मेरे स्पिरिचुअल जर्नी पर भाई बहन हैं उनको मैं ये मैसेज दूं, ताकि उनको भी अपनी स्पिरिचुअलिटी में आगे बढ़ने में हेल्प हो सके और जो वो डिसीजन लेना चाहते हैं वो इजीली ले सके। क्योंकि जो भी आपका अनकॉन्शियस माइंड जो आपको बताने की कोशिश कर रहा था इतने टाइम से और आप उसमें डिसीजन नहीं ले पा रहे थे और अभी आप लेने की सोच रहे हैं, तो आप ले लीजिए डिसीजन। ये राइट टाइम है, अभी आप एक बड़े ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरेंगे और यही आपकी सोल की जर्नी का जो है मेन पर्पज और यही आपकी सोल जर्नी है और इसको आपको जरूर करना चाहिए। उसके ऊपर भी आपको वीडियो मिलेगी फाल्कन के ऊपर, जो अभी अभी मुझे इलेवन इलेवन पर दिखाई दिया था आज सुबह ही मॉर्निंग में, तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगी, ठीक है, वो देखना ना भूलें। तो ये थी गाइस आपके message. I hope guys reading आपको रेजोनेट हुई। रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Till next video, take care, bye bye.